Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। Leonardo Da Vinci का नाम आप में से कई लोगों ने सुना होगा। वो एक मशहूर पेंटर के नाम से जाना जाता है, लेकिन मुझे नहीं मालूम अगर आपको इस बात का ज्ञान हो कि ना वो केवल एक बहुत अच्छा पेंटर था, आर्टिस्ट था, परंतु वो एक बहुत अच्छा इंजीनियर भी था और मैं तो कहूँगा वो एक साइंटिस्ट था, एक इन्वेंटर था। उसके कॉन्ट्रीब्यूशंस <clears throat> इन सारी फील्ड्स में पाए जाते हैं: civil engineering, chemistry, geology, geometry, hydrodynamics, mathematics, mechanical engineering, optics, physics, pyrotechnics और जूलॉजी। और उसने काफी समय पहले, जब रियल इन्वेंशंस हुए उससे पहले, इन चीजों के प्लान, मॉडल्स और डायग्राम्स, डिजाइन्स पेपर पे बना रखे थे, जैसे पैराशूट, हेलीकॉप्टर, आर्मर्ड व्हीकल जो युद्ध में यूज होती है, कॉन्सेंट्रेटेड सोलर पावर, कैलकुलेटर, ये सारी चीजों के उसने मॉडल्स और डिजाइन्स कागज पर बना रखे थे। और आप सोच नहीं सकते कि कितना वो बुद्धिमान व्यक्ति था और कितना इफेक्टिव था, और इतने सारे फील्ड्स में बहुत कम लोग होते हैं ऐसे। और जो सबसे जानी मानी चीज Leonardo Da Vinci के बारे में है, वो दो पेंटिंग्स जो उसके नाम के साथ जुड़े हुए हैं। पहला पेंटिंग है मोनालिसा और दूसरा पेंटिंग है द लास्ट सपर, या जिसको हिंदी में कहेंगे आखिरी भोज। और ये दोनों Leonardo Leonardo Da Vinci ने दोनों पेंटिंग्स बनाए थे। और मोनालिसा ये बहुत मशहूर पेंटिंग रहा। नेपोलियन ने भी इस पेंटिंग को काफी तारीफ की। और ये फ्रांस में लूव्र एक ऐसे जगह में, म्यूजियम में पाया जाता है। और मोनालिसा ये एक्चुअली एक इटली की कुलीन स्त्री की पोर्ट्रेट थी, पोर्ट्रेट था। उस स्त्री का नाम था लीजा घेराडीनी।
और ये फ्रांसिस्को डेल गियोकोंडो की पत्नी थी और एक पॉपुलर की लकड़ी पर ऑयल पेंट से ये पेंटिंग बनाई गई थी। और माना जाता है कि 1503 से 1506 ईस्वी के बीच में <clears throat> लेनार्डो ने ये पेंटिंग बनाई। लेकिन वो इतना परफेक्शनिस्ट था <clears throat> कि 1517 तक ये पेंटिंग कंप्लीट नहीं हुई। वो उस पर काम करता ही रहा पेंटिंग के ऊपर। और अगर ध्यान से देखते हैं ये पेंटिंग में जो स्त्री की उसने पोर्ट्रेट बनाई है, उसकी आँख की भौवें नहीं है, और जबकि वो मुस्कुरा नहीं रही है, फिर भी ऐसा लगता है कि वो मुस्कुरा रही है। ये लेनार्डो के पेंटिंग की उसकी आर्टिस्टिक कैपेबिलिटी थी। उसने चेहरे के मसल्स इस तरह बनाए उस पेंटिंग में कि जब को वो मुस्कुरा मुस्कुरा नहीं रही है, फिर भी जब आदमी पहली बार देखता है तो उसको लगता है कि ये मुस्कुरा रही है, है ना? लेकिन जो दूसरी पेंटिंग जिसके बारे में आज हम बात करेंगे वो है लास्ट सपर या आखिरी भोज। अब कुछ लोग लास्ट सपर के बारे में जानते होंगे और काफी लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं जिन्होंने Bible नहीं पढ़ी है। और लास्ट सपर या आखिरी भोज वो आखिरी भोज था जो Prabhu Yishu मसीह ने अपने बारह शिष्यों के साथ किया। Prabhu Yishu ने अपने बारह शिष्यों को एक ऊपरी कमरे में इकट्ठा किया और उनके साथ वो भोजन Prabhu Yishu ने खाया। और उस भोजन के समय Prabhu Yishu ने इस बात को रिवील किया, प्रकट किया कि तुम में से एक मेरा विश्वासघात करेगा और मुझे पकड़वा देगा, है ना? और तब जो उनके चेहरों के एक्सप्रेशंस थे, उन एक्सप्रेशंस को, उनके चेहरे के लुक्स को कैसे वो सब भौचक्के हुए, लेनार्डो ने उसको, उन सारे एक्सप्रेशंस को उस पेंटिंग में पेंट करके दिखाया है, जहाँ पे Prabhu Yishu बीच में दिखाया है और बारह चेले दिखाए हैं, है ना? जबकि Bible ये कहती है कि परमेश्वर की कोई तस्वीर नहीं बना सकते, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ एक आर्टिस्ट की जो इतिहास था उसके बारे में बता रहा हूं, है ना? वो पेंटिंग कहीं भी पूजने लायक नहीं है, कोई उसको पूजता है या ऐसा करता है तो वो गलत है, लेकिन मैं उस इतिहास के बारे में आपको बताने जा रहा हूं। और ये पेंटिंग लेनार्डो ने चौदह सौ पचानवे से लेकर चौदह तक ईस्वी इसमें बनाई, यानी 1500 के पहले पहले। फिर भी बताते हैं कि इसने और साल लगा दिए। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इस पेंटिंग के पीछे जो कहानी जो मैं बताने जा रहा हूँ ये सच नहीं है, है ना। लेकिन दुनिया में तो इतना झूठ अब फैलता है कि सच को भी झुटलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर भी जो इस पेंटिंग के साथ ये कहानी जुड़ी है उसको मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो लेनार्डो जो भी पेंटिंग करता था वो किसी व्यक्ति को सामने रख के फिर पेंटिंग करता था, वो काल्पनिक पेंटिंग नहीं कर पाता था, ऐसा लगता है, क्योंकि मोनालिसा के केस में भी उसने किसी को बिठाकर पेंट किया और यहाँ पर भी उसने तेरह लोगों को ढूंढकर वो पूरी पेंटिंग बनाई। तो शुरुआत में उसको बीच में Prabhu Yishu मसीह की पेंटिंग बनानी थी, तो वो जानता था, क्योंकि वो रोम में पैदा हुआ था, तो उसको ये ज्ञान था कि Prabhu Yishu मसीह कैसा पवित्र जीवन उसने इस धरती पर बिताया था, कैसे उसने एक पाप रहित जीवन इस पृथ्वी पर बिताया था, और पाप रहित होने के बावजूद उसको कलवरी के क्रूस पर कीलों के जरिए उसको टांग दिया था। इस बात का लियोनार्डो को बहुत अच्छी तरह ज्ञान था। तो वो कोई ऐसे व्यक्ति को ढूंढ रहा था जो चेहरे से बहुत भक्ति वाला व्यक्ति दिखे, सुंदर दिखे, चेहरे से ही पवित्रता झलकती हो। तो ऐसा व्यक्ति मिलना आसान नहीं है। और क्योंकि वो यूरोपियन था तो उसने सोचा कि किसी यूरोपियन को ही लाना पड़ेगा, और तो वो ढूंढता रहा और फाइनली एक दिन उसको एक जवान मिला जिसका चेहरा इसी प्रकार सुंदर और बड़ा मासूम सा था। तो उसने उसको रिक्वेस्ट किया कि क्या तुम मेरे पेंटिंग के लिए अपना टाइम दे सकते हो, है ना। ऑब्वियसली उसको पैसे तो मिलते ही, तो वो व्यक्ति मान गया और उस व्यक्ति का नाम था पिएट्रो बैंडिनेली। पिएट्रो बैंडिनेली। तो पिएट्रो आता रहा और लियोनार्डो उसकी पेंटिंग धीरे धीरे परफेक्ट करता गया और उसने वो पूरा कर दिया। और फिर उसको और बारह लोग चाहिए थे। वो एक एक करके सबको ऐसे अलग अलग लोगों को लाता गया और उनकी पेंटिंग को, उस पेंटिंग को बढ़ाता गया। इसलिए इस पेंटिंग में इतने साल लग गए, है ना। ऐसा नहीं था कि वो बीस घंटे बैठा और उसने काल्पनिक रीति से बना दिया या किसी और इंटरनेट की तस्वीर को देखकर बना लिया, वो संभव नहीं था, है ना।
तो उसने Prabhu Yishu की पेंटिंग बना दी और ग्यारह चेलों की पेंटिंग बना दी। अब बारहवां जो बाकी था वो वो चेला था जिसने Prabhu Yishu के साथ विश्वासघात किया Bible के अनुसार। और उस चेले का नाम था यहूदा इस्करियोती। और यहूदा इस्करियोती ने तीस चांदी के सिक्के में Prabhu Yishu को कह सकते हैं एक प्रकार से बेच दिया। यानी जो Prabhu Yishu के विरोधी थे, जो उसको मार देना चाहते थे, यहूदा इस्करियोती ने उनसे मिलकर Prabhu Yishu को पकड़वा लिया तीस चांदी के सिक्के के लिए। और इन दिनों तीस चांदी के सिक्के में एक गुलाम खरीद सकते थे। तो ये उसने Prabhu Yishu की कीमत लगाई। तो अब लेनार्डो सोच रहा था कि मुझे कोई ऐसा व्यक्ति मिले जो चेहरे से ही दुष्ट दिखता हो, जो चेहरे से ही लगता हो कि बड़ा लालची हो, और इस प्रकार उसकी आँखें से दुष्टता झलकती हो। तो ऐसे व्यक्ति को ढूंढ रहा था। अब ऐसा व्यक्ति भी मिलना आसान नहीं था, है ना। लेकिन वो ढूंढता रहा। वो बहुत एक कह सकते हैं पेशेंट पेंटर था, आर्टिस्ट था। और एक दिन उसको एक भिखारी दिखा। वो ऐसे ही मैलो चिथड़ों में था, रैग्स में था। तो उसका चेहरा देख के एकदम लेनार्डो को लगा कि ये व्यक्ति बन सकता है यहूदा इस्करियोती के लिए, ये मैं इसको, इसका चेहरा पेंट कर सकता हूं, क्योंकि वैसा ही वो दिखता था। तो लेनार्डो ने उससे बात की कि तुझे भीख नहीं मांगनी पड़ेगी, मैं तुझे काफी अच्छा पेमेंट करूंगा और तेरी सिचुएशन सुधर जाएगी, क्या तू मेरे पेंटिंग में कंट्रीब्यूशन कर सकता है? तो वो एकदम मान गया और चला गया लेनार्डो के स्टूडियो में। और कई दिन आता रहा और लेनार्डो ने उस पेंटिंग को कंप्लीट किया। तो जब आखिरी दिन था तब लेनार्डो ने उससे पूछा कि अच्छा ये बता कि तेरा नाम क्या है, मैंने तेरा नाम तो पूछा ही नहीं। और आप ताजुब करोगे कि उस व्यक्ति ने कहा मेरा नाम पिएट्रो बैंडिनेली है, कि मेरे शक्ल से आज आप पहचान नहीं सकते, लेकिन कुछ साल पहले मैं इसी स्टूडियो में आपके लिए Yishu मसीह की पेंटिंग के लिए बैठा करता था, इसी जगह।
और आज वही व्यक्ति यहूदा स्कृति की पेंटिंग के लिए बैठा था, है ना? अजीब बात है ना? सच तो यह है कि कोई भी मनुष्य Prabhu Yishu का रिप्रेजेंटेशन इस धरती पर नहीं कर सकता, उसका प्रतिरूप हो ही नहीं सकता, क्योंकि उसका इतना पवित्र जीवन था। वो कुंवारी के जरिए पैदा हुआ, है ना? जन्म से ही वो पाप रहित था। हम जन्म से पापी होते हैं, Prabhu Yishu जन्म से पाप रहित था, है ना? लेकिन फिर भी ये लियोनार्डो की सोच थी कि मैं किसी मासूम से चेहरे को पेंटिंग में बना दूंगा। लेकिन हकीकत क्या है, ग्राउंड रियलिटी क्या है? ग्राउंड रियलिटी यह है कि कोई भी मासूम नहीं है। जो व्यक्ति जो बहुत दाढ़ी या ऐसी भक्ति का भेष भरे हुए अपने आप को बहुत पवित्र कहता है, Bible कहती है अंदर से वो व्यक्ति भी पापी है। सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है। वही व्यक्ति जो लेनार्डो को लगा कि ये Yishu मसीह का रिप्रेजेंटेशन हो सकता है, कुछ सालों बाद जब पिएट्रो का जीवन पाप में गिर गया तो वही व्यक्ति का चेहरा अब यहूदा स्क्रूति जैसा बन गया। जिसका चेहरा पहले संत सा दिखता था, उसी व्यक्ति का चेहरा जब उसका जीवन पाप में मैला हो गया तो उसी व्यक्ति का चेहरा अब एक पापी की तरह, एक दुष्ट की तरह दिखने लगा। और यह कहानी सबकी है, है ना? हम सबकी कहानी यही है। अगर परमेश्वर अनुग्रह ना करे तो हमारा भी यही हाल है, है ना? अगर मुझे सही समय पर Prabhu Yishu का संदेश ना मिलता तो मैं भी एक भयंकर पाप की स्थिति में होता आज। लेकिन मैं धन्यवाद देता हूं परमेश्वर का उस दिन के लिए, 24 सितंबर 1986, जब मैंने Prabhu Yishu को जाना, ईसाई धर्म को नहीं, Prabhu Yishu को जाना और मेरा जीवन बदला, है ना? तो मनुष्य बाहर से बहुत मासूम या भक्ति रूप दिख सकता है, लेकिन Bible कहती है एक भी धर्मी नहीं है, सबने पाप किया।
अगर हमें अपने हाल में छोड़ दिया जाए तो हम सबकी कहानी पिएट्रो बैंडिनेली की कहानी है। सिर्फ परमेश्वर का अनुग्रह हमें पाप से बचा सकता है। सिर्फ उसकी भलाई हमें पश्चाताप का हृदय देती है। सिर्फ उसका प्रेम था जिसके कारण Prabhu Yishu ने क्रूस पर आपके लिए अपनी जान दी। सिर्फ उसकी सामर्थ थी कि वो मरने के बाद तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा। सिर्फ उसका अधिकार है जो आपके पाप क्षमा कर सकता है और आपको पाप के बंधन से आजाद कर सकता है। पिएट्रो दिखने में बहुत अच्छा था, लेकिन फिर भी अंदर से वो पाप के बंधन में था और इसलिए उसकी हालत कुछ सालों में वो हो गई, क्योंकि उसने अपना जीवन पाप के लिए दे दिया था, है ना? और इसलिए मैं और आप Prabhu Yishu पे विश्वास करें, आप Prabhu Yishu पे विश्वास करें और उसके क्रूस के बलिदान पर अपनी आस्था रखें और विश्वास कीजिए और अपने पापों से पश्चाताप कीजिए, तब Prabhu Yishu का लहू आपको सब पापों से शुद्ध करेगा। परमेश्वर आपको आशीष दे।